नमस्कार दोस्तों करीमन 70% लोग दान्टों के पीलेपन से बड़सान है क्योंकि दान्टों के पीलेपन का हमारे व्यक्तित पर बहुत नकारात्मक असर पड़ता है जैसे कोई व्यक्ति किसी के दान्टों को पीला और काला देखता है तो उसके मन में विचार आते हैं कि जरूर ये व्यक्ति तमाकू, स्मोगिंग, ड्रेंकिंग आदी नसीली चीजियों का सेवन करता हुआ इसके और भी कई पर्सनल्टी पर बुरे इसर पड़ते हैं इससे बचने के लिए दांतों का पीलापन दूर और दांतों के साफ करने का तरीका आज मैं आपको इस वीडियों बतानी आ रहा हूँ जो कि दूस्तों आपके दांतों के पीले पन को एक दम से हठा देगा तो चलिए दूस्तों जानते हैं क्या है इन उसका सबसे खास बात अगर आपने हमारी यूटूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब रहे है साथी जाथ बगल वाले घंटे को बयाना न भूले तो दोस्तों सबसे पहले इसके लिए हम लेगे हम पर एक खाली कटोरी इस खाली कटोरी हम लेगे सबसे पहले या पानी देख रहा है हम थोड़ी सी मात्रा में इसमें पानी लेगे जो कि दोस्तों मैंने यहापर दो चमश कराबर इसमें पानी लिया हुआ है दोस्तों पानी लेने के बाद में आपको दूसरी चीज़ जो यहाँ पर चाहिए वह दोस्तो सफिन नमक आपके दान्तों के पीले पन को साफ करने के लिए काफी फाइद मन दोता है तो दोस्तो हम यहाँ पर इतनी सी मात्रा में इसमें सफिन नमक एड़ करेंगी दोस्तो ध्यान रहे आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सब्य नमक इतना साई एक करना है दोस्तो अब दोनों चीहों को आपको अच्छे से मिला लेना है फिर इसके बाद में आपको यहाँ पर चाहिए नीवू नीवू आपके दांतों के पीले पन को अठाने के लिए काफी फायद में होता है तो दोस्तो हमने आपर इसमें आदा नीवू काटके निचोड देंगे तो दोस्तो हमने आपर इस आदे नीवू को इसमें निचोड देंगे निवू में कुछ ऐसे जबजस बहतरी निपुन पायाते हैं जो आपके दांतों को पीले पन को जड़ से हठाता है इसमें ऐसे साइट्रिक ऐसे रोते हैं जो दांतों को पीले पन को खत्म करता है साथ यह दांतों की हर समस्या से लड़ता है तो दोस्तो आधा निवू इसमें मिलाने का अगР मैं तो तीनो चीच yaz को मिला लेंगे फिर दोस्तो आक को इसमें लास्ट चीज जो चाहिए वह है दोस्तो यहांपर बैक्टिंग पाउडर बैक्टिंग पाउडर भी आपके दांतों के लिए काफी फायदेमन दोता है आपने दोस्तों काफी यह नेट पर पड़ा होगा बैकिंग पाउडर से दांतों के पीले पन को साफ किया जाता है इससे दांत मूती की तरह चमकदार और सपेद बनते हैं तो दोस्तों हम यहाँ पर इसमें जो है अच्छे से मिला लें दोस्तों यह आप देख रहे हैं यह हमारा पेश्ट कितने अच्छे से ज्ञाग दे रहा है तो दोस्तों अब यह हमारा पेश्ट अच्छे से बनके लेड़ी है दोस्तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें साथ यद वीडियो को सेर जरू करें तो दोस्तो अब आपको करना क्या होगा अब आप जो है इस पेश्ट को अच्छे से मिला कर अपना बुरुष लें जिससे भी आप डेली अपने दांतों को साफ करते हैं वही बुरुष आपको लेना है और इस पेश्ट को इस तरीके से अपने बुरुष के उपर ले लेना है इस तरीके से दोस्तो बुरुष के उपर लेकर अपने दांतों को उपर से कम से कम 3 मनद तक रफ करना है आपको ये निश्का कैसा लगा आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करकी जरूरू होता है साथी आप वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे की नएने वीडियो आप तक पहुंचते रहें मैं आपके लिए फिल लाम कुछ असा वीडियो तब तक के लिए दुस्सों बाई बाई